नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका info by D K YouTube channel. दोस्तों, आज हम 10 जनवरी 2022 के डेली current affair के महत्वपूर्ण 10 क्वेश्चन लेके आए हैं, जो कि आपके आने वाले सभी एग्जाम में महत्वपूर्ण रहने वाले हैं। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ हमारे YouTube channel info by D K को सब्सक्राइब कर लें। ठीक है दोस्तों, ऐसा बटन दिखाई देगा वो ज़रूर दबा लें और बेल आइकन के बटन को भी ज़रूर दबा लें, ताकि आगे आने वाले हर current affair की जानकारी आप तक समय समय पर पहुंचती रहे। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन है दोस्तों, किस देश में 18 साल से छोटी लड़की के विवाह पर कानून बनाकर प्रतिबंध लगाने की घोषणा की गई है? तो वो दोस्तों जो देश है दोस्तों वो है फिलीपींस। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, केंद्र सरकार की ओर से कृषि लागत और मूल्य आयोग के अध्यक्ष के रूप में दोबारा से नियुक्त किए गए हैं, यानी कौन नियुक्त किए हैं? तो वो दोस्तों नियुक्त किए हैं विजय पाल शर्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, आरबीआई के पूर्व गवर्नर उर्जित पटेल को किसका उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो वो दोस्तों किया गया है एआईआईबी का। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, दुनिया की नंबर एक टेनिस खिलाड़ी एशले बार्टी के तीन साल में दूसरी बार किस खिताब को जीत लिया है? जो नंबर वन, इससे दो क्वेश्चन बनते हैं दोस्तों आपके। दुनिया की जो नंबर वन एक टेनिस खिलाड़ी है वो कौन है? तो उसका उत्तर है एशले बार्टी। ठीक है, तो उसने तीन साल में दूसरी बार कौन सा खिताब जीता है? तो उसका दोस्तों एडिलेड इंटरनेशनल टूर्नामेंट का खिताब अपने नाम किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, अडानी समूह के नवीन ऊर्जा कारोबार के लिए किस कंपनी की स्थापना की गई है? ठीक है दोस्तों, तो अडानी ग्रुप ने नवीन ऊर्जा कारोबार के लिए एक अपनी अलग से एक कंपनी लॉन्च की है, उसी में से बनाई है, तो उसका नाम क्या है? Adani new industries limited. Next question देख लेते हैं दोस्तों, पेट्रोलियम निर्यात देशों के संगठन ओपीके का नया नाम, सॉरी दोस्तों, ओपीके ओपिक का नया महासचिव किसे बनाया गया है? तो बनाया गया दोस्तों हैथम अल घिस का। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सिखों के दसवें गुरु गोविंद सिंह जी के गुरु गोविंद सिंह जी के चार बेटों को श्रद्धांजलि देने के लिए हर साल छब्बीस दिसंबर को किस दिन के रूप में मनाने की घोषणा की है? तो वो दोस्तों उसका सही उत्तर है वीर बाल दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, आज के दिन को विश्व भर में किस रूप में मनाया जा रहा है? तो वो दोस्तों मनाया जा रहा है विश्व हिंदी दिवस के रूप में। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, किस तेलुगु फिल्म अभिनेता का छप्पन वर्ष की उम्र में लीवर की बीमारी से के चलते निधन हो गया है? तो उसका नाम है रमेश बाबू। तो बहुत चर्चित ये अभिनेता थे दोस्तों, तो उनका निधन हो चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्पेनिश स्टार राफे टेनिस स्टार, जो स्पेनिश है एक टेनिस के खिलाड़ी हैं दोस्तों, वो उनका नाम आप जानती हैं, राफेल नडाल है। तो क्वेश्चन बनता है, Spanish tennis star Rafael Nadal ने किस ट्रॉफी को जीतकर अपने करियर का नवासीवां यानी एट्टीवां एट्टी नाइन एटी नाइन व खिताब जीत लिया है? तो उसका उत्तर है दोस्तों समर सेट वन टूर्नामेंट जो कि मेलबर्न में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, टीवी शो फुल हाउस के प्रसिद्ध प्रसिद्धि प्राप्ति करने वाले किस अभिनेता एवं कॉमेडियन का निधन पैंसठ वर्ष की उम्र में हो गया है निधन? तो दोस्तों क्वेश्चन को दोबारा से आप ध्यान से सुनो। एक टीवी शो आया था फुल हाउस, उससे जो प्रसिद्धि प्राप्त की थी, ठीक है, और वो कॉमेडियन भी थे, ठीक है, यानी नाम नहीं बताया गया उनका, जो टीवी शो फुल हाउस के से प्रसिद्धि प्राप्त की, ठीक है, वो अभिनेता और वो कॉमेडियन भी थे जिसकी पैंसठ वर्ष की उम्र में निधन हो गया है। तो उसका नाम है दोस्तों बॉब सागेट। ठीक है दोस्तों, दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। ऐसी और नई नई करंट जान current affair की और जनरल नॉलेज की नॉलेज लेने के लिए हमारे चैनल इन्फो बाई डी को सब्सक्राइब जरूर कर लें। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद, जय हिंद।